दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, NEET एस्पिरेंट्स और उनके पेरेंट्स के लिए दोस्तों एक सबसे बड़ी Goodnews निकल कर आ रही है एमबीबीएस सीट से रिलेटेड, क्योंकि दोस्तों एनएमसी सेक्शन टेन आई के तहत और पीएमओ के अनाउंसमेंट के बाद दोस्तों अभी तक की यह सबसे बड़ी Goodnews निकल कर आ रही है, क्योंकि एनएमसी ने कहा था कि जो अपकमिंग सेशन है उसमें यहाँ पर एस्पिरेंट्स और उनके पेरेंट्स को काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। उस चीज़ को लेकर दोस्तों यहाँ पर कई सारे जो ऐसे स्टेट हैं उन्होंने इस कदम की जो प्रोसीजर है उसे यहाँ पर फॉलो कर लिया है। अब जो भी हो, प्राइवेट कॉलेज हो या डिमांड कॉलेज हो, इन कॉलेजों में दोस्तों अब जो आप सभी की एमबीबीएस सीट है वो काफ़ी ज़्यादा इजी हो चुकी है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज को दोनों को इक्वल ही माना जा रहा है। दोस्तों कैसे, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि जो फीस है गवर्नमेंट कॉलेज की और जो प्राइवेट कॉलेज की जो फीस है वो दोनों बिल्कुल ही इक्वल हो चुके हैं। दोस्तों उसके बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं कि the Times Now of India की तरफ से यह अपडेट आया है, जिसमें कि बताया गया है कि तमिलनाडु गवर्नमेंट आज प्राइवेट कॉलेज, यहाँ पर देखते हैं कि private medical college to slash fees for the fifty percent on seat, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप सभी के तमिलनाडु स्टेट के अंदर जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं उन सभी के कॉलेजों में, यानी कि दोस्तों जो 50% फीस है वो गवर्नमेंट कॉलेज के अकॉर्डिंग ली जाएगी। यानी कि दोस्तों एक रिपोर्ट के माने तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आप सभी की अपडेट है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा गया है कि government college 50% of the seat, it's means they should change 13,000, यहाँ पर देखते हैं कि 13,610 इन ईयर, यानी कि दोस्तों एक साल में गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर इतना लगता है तो इंक्लूडेड फीस। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो भी आप सभी के तमिलनाडु के अंदर यहाँ पर जो मेडिकल कॉलेज हैं उन सभी मेडिकल कॉलेज में जो एमबीबीएस सीट है उस पर जो यहाँ पर आप सभी की फीस लगेगी वो यहाँ पर 10 लाख या 15 लाख या 25 लाख नहीं लगेगी। उन सभी 50% फीओं पर दोस्तों 50% फी पर यहाँ पर जो है जो गवर्नमेंट कॉलेज में लगती है एमबीबीएस सीट में वो यहाँ पर लगने वाली है। तो दोस्तों यह एक सबसे बड़ी अपडेट थी, क्योंकि एनएमसी के तहत भी बताया गया था और पीएमओ के अनाउंसमेंट के बाद यहाँ पर सबसे पहला स्टेट जो है वो तमिलनाडु बना है इन प्रोसीजर को फॉलो करने को लेकर। पर दोस्तों अभी तक इसके बारे में ऑफिशियली अपडेट नहीं है, क्योंकि दोस्तों अभी तक इसके बाद में यहाँ पर चर्चा हो रही है और जल्द ही इस चीज़ की जो कंफर्मेशन है वो तमिलनाडु स्टेट के तरफ से मिलने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों यह एक सबसे बड़ी अपडेट आप सभी के लिए निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा रिलीफ यहाँ पर उन पेरेंट्सों को मिलेगा जिनको लेकर फीस एक बहुत बड़ी समस्या रहती थी। तो यहाँ पर दोस्तों जो अपडेट है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यह एक सबसे बड़ी सरकार की बेहतर स्कीम है एनएमसी और यहाँ पर पीएमओ की तरफ से, क्योंकि यह चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी थी लागू करने को लेकर। और दोस्तों जो पचास परसेंट जो सीटें हैं वो प्राइवेट सेक्टर के अंदर, वो जो वो अथॉरिटी वो डिसाइड करेगी कि इन पर हमें क्या फीस लेनी है एमबीबीएस को लेकर। तो यहाँ पर यह कंफर्म हो चुका है कि तमिलनाडु स्टेट के अंदर 50 परसेंट सीट है जो है वो जो फ़ी है वो गवर्नमेंट कॉलेज के अनुसार ही ली जाएगी। तो ये एक सबसे बड़ी अपडेट थी जो हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर किया गया। इसके रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन निकल कर आएगी सबसे पहले आप तक शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।